साथियों आप सभी का इस प्रेटफार्म पर स्वागत है यहां पर हम लोग उत्तरपदेश लोग सेवा आयोग के द्वारा जो भी PCS की परिछाएं कराएगी हैं उन प्रेशन पत्रों को यहां पर हम लोग पूरी व्याखे साथ देख रहे हैं और उसी के ताहत हम लोग PCS 2020 के प्रेशन पत्र को सॉल्व कर रहे हैं और इसके पहले पार्ट में 75 कोशन को इस वीडियो में हम लोग कंप्रीट करेंगे चलिए प्रारम करते हैं 76 नंबर कोशन है यहां पे दो सूचिया दी गई है यह पॉलिटिक का कोशन है इन्हें हमें सुमेलित करना है तो देखिए यहां पे जो सुमेलित दिया गया है भारती सस्त्र अधिनियम 1878 का है साही पत अधिनियम 1876 का है भारती उच्छ नियायले अधिनियम 1861 का है और भा वार्ती विवाह विच्चेत अधिनियम 1879 है ठीक है इस प्रकार से यहां पर डी ऑप्शन आपका सही था आगे चलते हैं अगले प्रश्मत देखते हैं संविधान के किस भाग में पंचायती राज संबंधी या पंचायती राज व्यवस्ता संबंधी प्रवधान दिये गए ह है तो यह आपका दिया गया है भाग 9 में ठीक है भाग 9 में दिया गया है तो ए उप्शन से हो जाएगा 73 में संब्धान संसोधन अधियम 1992 के द्वारा संब्धान के भाग 9 के तहट पंचायतों को संब्धानिक दरजा प्रतान किया गया है इसमें पंचायतों को स्वासासन क कि संस्ता सुईकार किया है आगे जलते हैं हिए छोड़ा गया प्रसासन व्यवस्ता है उसको जोड़ा गया में 1992 में भारती संग हातुे व्यवस्ता में त्रित वर्च 1902 लजो Hiso सम्मिधान संसोधन सहरी इस्थानी सरकार से सम्मंदित है जिन्हें नगर पालिका भी कहा जाता है यहां ध्यान देने की बात है कि उत्तरपतिस लोग से आयोग द्वारा जारी अंतिम उत्तरकुंजी में विकल्प डी को सही माना गया है मतलब 1993 आगे चलते हैं निम्लिकित में से कौन सा सम्मिधान के अनुछे तीन के ताथ संसत के एक कानून द्वारा संभव नहीं है तो नए राज्यों का प्रवेश जो है वो अनुछे तीन के ताथ संसत के कानून द्वारा संभव नहीं है देगे भारतिस सम्मिधान के अनुछे तीन के ताथ नए राज्यों का न निर्माण उसके छेत्रों सीमाओं तथा नाम में परिवर्तन का अधिकार भारती संसद में नहीं थैं जबकि अनुछेद एक किताथ संग का नाम और राज्चेत्र अनुछेद दो किताथ भारती संग में नए राज्यों के प्रवेश या इस्थापना का परवधान किया गया तो ये जो नए राज्यों का प्रवेश है ये अनुछेद दो के तहाथ आएगा ना कि तीन के तहाथ आएगा आगे चलते हैं निम्न में से कौन से पदाधिकारियों को हटाने में संसद की कोई भूमका नहीं होती है तो देखिए उचिन्याले की नाधिसों को बिलकुल होत इसलिए डी आप्सन आपका केवल तीन सही हो जाएगा दिखिए अनुछेद 317 के अंसार लोक सेवा आयो के अधच या किसी अन्य सदेश को केवल कदाचार के आधार पर राश्पती की ऐसे आधेश उसके पद से हटाये जागा जो उचितम नियाले को राश्पती द्वारा निर्देश की जाने पर उसे नियाले द्वारा अंशेद 145 के अधिन इस परियोजन के लिए निर्दाइद प्रक्रिया के अंसार की गई जाच के पस्तात इस संब्द में दिये के प्रतिवेदन के आधार पर जारी किया गयो हो जिबकि उचियोम उचितम नियाले के नियाधीशों योम भारत के नियंत्रक्यों महालेखा परिच्छक को हटाने में संसत की भूंका होती है आगे देखते है पंचाहेतों के लिए कराय जाने वाले सभी निर्वाचनों के संचालन का अधिशन, नियंत्रन नहींत होता है किसमें ये राज निर्वाचन आयोग में नहींत होता है आठकिल 243 के वन के अनुसार पंचायतों युम नगर पालिकाओं के चुनाओं के लिए निर्वाचक नामोली तयार कराने और उस इनके निर्वाचनों के संचालन, अधिछन, निदेशन और नियंतन एक राज निर्वाचन आयोग में नहीं थोगा अगला है निम्निकिति गुम में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है तो देखिए अंतर राजी परसद 263 में है, वित आयोग 280 में है, प्रसासनिक नियाधिकर्ण ये अनुछे 223 का में है, संग लोग सिवा आयोग ये आपका 315 में है, तो यहाँ पर सभी सुमेलित हैं, ठीक है तो बात में से आयोग ने अपने मुल्यांकन कुझी से बाहर कर दिया था, तो यहाँ पर सभी के सभी सुमेलित हैं, आगे चलते हैं, भारते सम्मिधान का कोन सा अंचेद, केंद्रिय सतरक्ता आयोग का वर्ण करता है, केंद्रिय सतरक्ता आयोग का, तो देखिए, केंद्र सतिरीय सतरकता आयोग केंद्रीय सतरकता रोकने के लिए एक प्रबुक्त संस्ता है वर्स 1974 में केंद्रीय सतरकता आयोग ना तो सांवेदिक संस्ता है ना ही संवेधानिक है सितंबर 2003 में संसपद्वारा पारित एक बिधिद्वारा इसे एक बिधिद्वारा इसे जो है सामविधिक दर्जा दिया गया वर्तवान में इसको सामविधिक दर्जा संविधानिक नहीं है जबकि अनशेट 280, वितायूग, अनशेट 268, संग द्वारा उद्गरहित किये जाने वाले, किन्तु राज्यों द्वारा संगरहित और बिनोजित किये जाने वे सुल्क हैं, यहों अनशेट 276 वृतियों, ब्यापारों, अजीविकाओं और नियोजनों पर करसे सम्मधित हैं भारती सम्मधान के अनशे 371, यहां के अंतरगत, देश के किस छेत्र को विसेश इस्थित परदान की गई है, तो इसके दाथ हैदराबाद और करनाटक को विसेश इस्थित परदान की गई है, देखिए, 118 सम्मधान संसोधन विधेयक 2012, जनवी 2013 में राश्पती की सुईक के बाद एक नया अनुछे 271, यहां जोडा गया, अनुछे 271, यहां करनाटक के राजपाल को हैदराबाद करनाटक 6 के विकासित कदम उठाने के लिए श्रसक्त करता है, आगे चलते हैं, निम्लिखित में से कौन सा एक सही सुमिलित नहीं है, तो देखिए, मूल करतब बाद है, ना कि भाग 13 में, तो यह वाला सही नहीं है, संग और राज्यों के दिन सेवाएं, यह भाग 14 में हैं, आगे चलते हैं, भारती संसत की सबसे बड़ी समित कौन सी है, तो यह है प्राकलन समित, प्राकलन समित संसत की सबसे बड़ी समित है, इस समित में सजश्यों क संक्या 30 होती है इसके सज़श के और लोगसभा से ही लिए जाते हैं इसका कारिकाल एक वर्स होता है प्राकलन समित यह बताती है कि प्राकलनों में नीद के अनुरूप क्या मिद्वयायता बरती जा सकती है तथा संगठन कारिकुसलता और प्रसासन में क्या-क्या सुधार किय जा सकते हैं जिबकि लोग लेखा समित में दोनों सदनों के कुल 22 सज़श लिए जाते हैं जिने 15 सज़श लोगसभा से और साथ सज़श राजसभा से होते हैं समित का कारिकाल एक वर्स होता है सरकारी उपकर्म समित में 22 सज़श होते हैं इनका भी कारिकाल एक वर्स का होत करना और प्रस्तूत करना है भारती संविधान के कौन से अनुशेद नागरिक्ता से सम्मधित है नागरिक्ता से सम्मधित है अनुशेद 5-11 भारती संविधान के भागदो के अंतरगत अनुशेद 5-11 तक में नागरिक्ता सम्मधित प्रवधान उलिखित है राज में मुखमं सभां सधैस्षियों की संख्या के बारे में उपबंध है भारत के सरभुच नयालय ने सम्विधान के आधारवुट धांचे की सिध्धान центों इश्पष्टक स्थमें किषवान भारत भाती वाद 1973 के मामले में पनाम केरल राज 1973 के मामले में सर्वूच नयले ने प्रस्तावना अर्थात सम्पिधान वह नहीं रहा तक पहचान खोदेगा आगे देखते हैं निमुलिखित सही सुमेलित नहीं है तो देखिए अनुशेत 49 ए इसमें क्या है सामान न्यायोम निसुलक विदिक सहायता है अनुशेत 40 में ग्राम पंचैतों का संगठन है अनुशेत 44 सामान नागरिक सहीता है अनुशेत 49 न्यायपालिका का कारिपालिका से पिथक करन है तो यहाँ पर लिखित कत्म पर बचार कीजिए राश्पति किसी ऐसे व्यक्त की नखती करेगा जो उच्टम न्याले के नखिस के रूप में नुक्ति के लिए योग योगा महानयवदी के लिए दूसरा अधरा प्राप्त करेगा जो अधारित करें तो यह नहीं है पहला सही दूसरा वाला गलत हैं तो ए आप्सन आपका सही हो जाएगा देखें महानयवादी देश का सर्वोच विद्यद्गारी होता है उनुचे 76-1 के उसा राश्पती उच्टम नयाले के नियाधिस निक्त होने के लिए आहरित किसी व्यक्त को भात के महानयवादी निक्त करेगा अनुचे 76-4 76-4 के उसार महानयवादी राश्पती के प्रसाद प्रेंत पदधार्ण करेगा और इसा पारिश्रमी प्राप्त करेगा जो राश्पती अधिधारिद करेगी नाकिर संसर्थ नीचे दो कथन देगें कथन काणवाला प्रशन है तो इसमें देखते हैं भारती संगहात्मक बेवस्था को अर्थ संगहात्मक कहा जाता है बिल्कुल सही बात है कारण भारत में एक स्वत्मत नाइपायल का जिसे नाइक पुनर निरिच्छड का अधिकार है ये भी सही है समान इस सित में प्रशन है किन आपात इसित आदि के दोरन परिवतित हो जाने कि इसके गुर्ण के करण ही इसे अर्थ संगहात्मक कहा जाता है भारती संविधान में शुतनतर नाइपायल का परवधान है भारत में सर्वोच नेयले को नैक पुनरेश्ड की सक्ती प्राप् पालिका आदेशों की सम्मिधानिकता की जाच की जा सकती है। सर्भुच नीया दौरा अधिकारता पाये जाने पर उन्हें सम्मिधानिक और अबैयत तथा उस इसतर तक सुनी घोषट क्या सितरह है, 372 के उबंद प्रतेच या प्रतेच रूप से नायक प्रणोन रिच्ण की सक्ति प्रदान करते हैं. आगे देखते हैं, निम्रकित में से किसे पर गत्रोत दूर करने हैं, तो लोगसभा और रासभा की समयुत बैठाग हो सकती हैं, तो समानी विध्यक पर गत्रोत दूर करने के लिए। राजपती पर महभयोग से समय दो से मिला दीजिए। अनुषे शिक्सथिसे छाव क defines ये पर राशपति को हटाने समय से चार से मिला दीजिए कि स्पिकर लए अठाक अध्यटकुकह अनुचे नभ्वें हैं ये राजसभा की सभाफवती को हटाने समय थैं इससे 1 से मिला द आगे चलते हैं भारत की सम्मिधान सभाने इनियुक्त में से किस तित को राश्टी द्वज को अपनाया था तो 22 जुलाई वह नियुक्त में पर राश्टी द्वज के बीच चक्र में 22 जुलाई चुडाई का अनपात है वो दो अनपाते तीन है आगे चलते हैं निम्रिकित समितियों में से किसने मात्र पोशक तत्तों के अधार पर गरीवी रेखा का निधान किया था तो अलग समित ने किया था काहड़े दल्दवारा भारती चीकिसा सोधि परिसत के नियुंतम पॉशाहार आँशक्ता रिपोर्ट को ध्यान मैरकर नियुंतम कैलोरी आँशक्ता को गरीभी रेखा निध्यार का धायर बनाया गया इसके अफिदिन 2700 कल, साहरी चेट के प्रतिव्यक्ति प्रतिदिन 2100 कल, उनके लिए आवश्यक है, जिनका वे कल आयुक सथा की पूरती से कम होगा। वे गरीबी रहा कि नीचे होंगे। इस मानक पर 1973-74 के मुली पर ग्रामिर छेतर के लिए 49 रुपे तथा सारी छेतर के लिए 57 रुबे प्रतिव्यक्ति प्रतिमाह गरीबी रहा का निधान हुआ योजना आयोगदरा वर्स 1989 में प्रोफेसर D.T. लकडवाला की अधिस्ता में एक विशेशा की दल का गठिन किया गया जिसने जुलाई 1993 में अपनी रिपोर्ट प्रसुत की दिसम्बर 2005 में योजना आयोगदरा सुरेजडी तेंदूलकर की अधिस्ता में एक विशेशक दल का गठन किया गया जिसने अपनी रिपोर्ट नॉम्बर 2009 में प्रसुत की तेंदूलकर समित की रिपोर्ट को रिपोर्ट की समिच्छा वा संसोधन के लिए वर 2012 में रंग राजन समित का गठन योजना आयोगदरा किया गया इस समित में जून 2014 में आयोग को अपनी रिपोर्ट सौपित अंदूलकर समित ने आगे देखते हैं निम्लिखित सुचकांग को में से कौन सा मानो विकास सुचकांग HDI की गणडा में समलित नहीं किया जाता है तो देखिए इसमें आपका जीवन प्रत्यासा सिच्छा प्रतिवक्ति आय ये तीनों सामिल होते हैं तीन इंडिकेटर होते हैं परन समाजिक असमानता इसमें सामिल नहीं होता है तो D option साही नहीं है मानो विकास सुचकांग ताथ स्वास्त आयाम का आकलन जन्म के समय जीवन प्रत्यासा सिच्छा आयाम का आकलन स्कूलिंग आओधी के माध ताथा जीवन इस तर पर आयाम का आकलन प्रतिवक्ति जी एन आई प्रतिवक्ति आय के आधार पर किया जाता है गरीवी के संस्कृत का विचार प्रसुत किया गया था किसके दोरा आसकर लुईस के दोरा किसके दोरा आसकर लुईस के दोरा निर्धनता के संस्कृत कल्चरा पुवर्टी के अधाना को अमेरिकी मानो सास्त्री आसकर लुईस दोरा प्रसुत किया गया था इस आउधाना के उसार आर्थिक परिवर्तनों के बावजूद निर्धन लोग अपनी संस्कृत के प्रभाव के काण ही निर्धन बने रहते हैं उनकी अपनी संस्कृत उन्हें निर्धनता से उपर उठने रहे तो फुरसाहित नहीं करती है आगे चलते हैं अटल नवनुवेशन मिशन ए आईयम किस विवाग की पहल है तो यह नीत आयोग की पहल है ठीक है ध्यान रखेगा नीत आयोग की संगढ़न वर्स 1919 में अस्तित में आया था अक्टूबर 1919 में वांसिंटन में आयोजित पहले अंतर राश्टी स्रम संवेलन में मजदूरों के प्रतनिधी गुरूप में एनम जोशी को भीजा गया था जब तो उनके सलाहकार गुरूप में बी पी वाडिया भीजे गये थे उत्तर प्रदेश लोग से वायोदरा इस प्रस का उत्तर विकल्प ए माना गया है जो की गलत है आगे चलते हैं शम्रोविद बाल विकास परियोजना के अंतरगत निम्लिखित में से कौन सा एक समलित नहीं है तो इसमें परिवार नियोजन समलित नहीं है शम्रोविद बाल यह योजना छे सेवाओं का एक package उप्लगत राती जिसमें सामिल है पूरक पोष्ण, स्कूल पूर्व अनुपचारिक सिच्छा, पोष्ण यूम स्वास सिच्छा, टीका करना स्वास चेकप और रेफलर सेवाएं, परिवाद नियोजन इन छेहों में नहीं आता है, नीत आयोग द्वारा, दिसंबर 2019 में जारी, सद्ध विकास लच्छों, भारत सुचकंग 2019-2020 पर जारी रिपोर्ट के अंसार, उत्तर प्रदेश को निमलिखित, वर्गों में से किसमें वर्गी किर्थ किया गया, तो इसे अच्छा प्रदसन या परफॉर्मर स्रेणी में रखा गया है, देखिए, ये पुरानी रिपोर्ट है, ये करेंट अफेर का कोश्चन हो गया, तो इसे बहुत ध्यान देनी जरूत नहीं है, आगे चलते हैं, भारत में गरीबी के अनुमान हेत, निमनिखित में से कौन सा या से विधियों का प्रयोग किया जा रहा है, तो देखिए, कौन सा हो रहा है, शिर्गर्णा विधि, कैलोरी ग्रहन, परिवारी उपभोगवे, ये औरा प्रति व्यक्ति आया, इसका उप्योग नहीं हो रहा ह भारत में गरीबी के अनुमान हेत, शिर्गर्णा विधि, हेड़ काउंट रेशियो, कैलोरी ग्रहन, तहा परिवारी उप्योगवे, विधियों का प्रयोग किया जाता है, आश्मान भारती उजना के संदर में निमनिकित में से कौन सा या से कथन सकती है, पहला या या ये पांच लाग रुपए का मुफ्त स्वास्ट बिवाँ प्रदान करते हैं, प्रति वग्ति नहीं, प्रति परिवार है। एक्понका प्रति परिवार की बात है यहां पे। इस योजना में होने वाले व्याय में केदर और राजयों की भागदारी 60, actions 40mm to 80, 00, चारीस के होनी हो की option में नहीं दिया गया है तो यहां पर देखिए आर्थिक समिच्छा 2019-20 के खंड एक के प्रिश्च संख्याद 231 पर देखेंगे तो उसके वसार वर्स 2025 तक पांच ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की अर्थ 24 को ठीक है मानो गरीवी सुचकांग HPI की आउधाना मानो विकास रिपोर्ट 1997 में प्रसुत की गई लेकिन मानो विकास रिपोर्ट ने इसे बहुयामी गरीवी सुचकांग MPI दारा निम्लिकित में किस वर्स प्रस्ताबित कर दिया तो 2010 में 2010 में देखिए UNDP के अनुसार केवल विक्त की आये के मापन मातर से उसकी निर्धानता का समगर अनुवान नहीं लगा जा सकता है निर्धानता के समगर मापन है सिच्छा स्वास्तियों जीवन इस्तर के अनिपहलिवों का मापन भी आवश्यक है इस तत्य को ध्यान में रखते हुए मानो विकास रिपोर्ट में वर्स 1997 से जारी मानो निर्धानता सुचकांग Human Poverty Index के स्थान पर वर्स 2010 से बहुयामी निर्धानता सुचकांग Multidimensional Poverty Index प्रस्तुत किया जाने लगा नीचे दो कथन दिये गए कथन कामला प्रस्त है तो देखते हैं इसमें राष्टी धाचागत पाइप लाइन एन पी आई सरकार दोरा वर्स 2020 से तीस के अउधिक लिए आरम किया गया है यह कथन सही नहीं है राष्टी धाचागत पाइप लाइन अर्थ एन आई पी का उदेश सभी को समान धाचागत सुब्दाप प्रदान करना तो यह सही है कथना अपका गलत है कारण सही है देखिए राष्टी आउसरचना पाइप लाइन पर गठित कारदल वर्स अपनी अंतिम रिपोर्ट 29 अप्राइल 2030 को 2020 को वितमंत्री निर्मला सितरा नमल को सौपी राष्टी आउसरचना पाइप लाइन का उद्देश सभी नागरिकों की जीवन की वोड़ता में सुधार लाना था देश में विशुस्तरी आउसरचना उप्लब्द कराना है कारदल दरा पेश अंतिम रिपोर्ट के इंसार वित वर्स 2020 से 2025 तक की आउधी की दवर्ण नहीं है 2020 से 2025 तक की आउधी के दवर्ण देश में आउसरचना चेत्र इंफ्लेस्ट्चर में कुल निवेश 111 लाग करण रुपे का अनुमान है वित वर्स 2020 से 2025 के आउधी में आउसरचना पर होने वाले अनुमानित पूजी गत्वे की लगभग 71% पूजी विभिन छेत्र जैसे की उर्जा, सडको, शहरी तदा रेलवे में निवेश की जाएगी उर्जा में 24%, शडको पर 18%, सहरो में सहरी पर 17%, रेलवे पर 12% में निवेश की जाएगी आगे चलते हैं, विश्व बैंग की इजाफ डूइंग बिजनस रिपोर्ट के असंदर में निमलिकत कत्वों में से कौन साथ या से कतन सही है जाफ यह आपका नया रिपोर्ट आ गया होगा तो यह पुराना है फिर भी देख लेते हैं डूइंग बिजनस रिपोर्ट 2020 में भारत का 63 इस्थान रहा है तो यह सही है, दूसरा 2019 में डूइंग बिजनस रिपोर्ट में भारत का 87 इस्थान था दोरों कथनिया पर सही है देखिए बिश्रु बैंक दोरा जारी इज आप डूइंग बिजनस रिपोर्ट 2020 में न्यूजिलेंड सीर्स पर है ठीक है जबकि भारत त्रिस्टटवा इस्थान पर है उन लेखनी है कि इज आप डूइंग बिजनस रिपोर्ट 2019 में भाद 77 इस्थ द्वारा उत्किष्ट कार्प्रेट बॉंड में विदेशी पॉर्ट्फोलियो निवेस की सीमा बढ़ा दी गई थी कितनी इसे बढ़ा करके 15% कर दिया गया था पहले 9% था उसे बढ़ा करके 15% कर दिया गया 2020 के अभी हम लोग 2022-2023 का बजट देख रहे हैं आगे चलते हैं दो सूचिया दी गई हैं इन्हें हमें सुमिलित करना है इनों दो सूचियों को सुमिलित करना है तो यहां पर सीधे यह जो योजना और प्राराम भरस है इनको यहां पर व्याक्ष्या में देख लेते हैं तो दείए PM जन आरोगे अभियान ये 2018 का है PM वयवंदा नियोजना 2017 का है PM रोजगार प्रसाहन नियोजना 2016 का है सच भारत अभियान 2014 का है देखे, प्रधान मंतरी रोजगार प्रसाहन नियोजना 2016 में लांच की गए थी ना कि 2015 में, ठीक है? तो यहां पर जो बिकल्प है, यहां पर 2015 दिया गए, 2016 नहीं दिया गए था ठीक है, इसलिए ये कोशन भी गड़वड़ है तो उत्तर प्रस लोग सेवा आयोगदरा जारी अंतिम कुंजी में इस प्रश्च को मुल्यांगन से बाहर कर दिया गए था देखे, बिकाष, अनविच्छन और मुल्यांगन कार्याले, जो दिरकालिक नीत का अनविच्छन करता है निमनिकत में से किस कार्याले के अंतरगत आता है तो यह नीत आयोग के तहट आता है बिकाष, अनविच्छन और मुल्यांगन कार्याले, DMEO की स्थापना सितंबत 2015 में पुरवर्ती कारिक्रम मुल्यांगन कारियाले PEO और सतंत मुल्यांगन कारियाले IEO का विले करके की गई है यह नीत आयो का एक सब्बद कारियाला है जिसका उदेश संगठन के अनविच्छन यो मुल्यांगन अधिदेश को पूरा करना है और भारत में अनविच्छन और मुल्यांगन परितंत का निर्मान करना है आगे दिछलते हैं निम्निकित में से कौन सा कथन खुद्रा बैपारियों, दुकानदारों और सोरोजगारों सोरोजगार वाले व्यक्तियों के लिए राश्टी पिंसन योजना के बारे में सही नहीं है देखे, 18-40 वर्स आयूर के लोग इसके पात्रें सही है उनका वार्सिक लेन देनी अट्टा नूबर रुपया कितना होने डेड़ करोन रुपया से अधिक नहीं होना चाहिए ये भी सही है राश्टी पिंसन योजना के सदसे इसके पात्रह ये कथन गलत है इसमें वही पात्रह जो अन्य किसी इस तरह की योजना में सामिल नहीं है तो ये वाला आपका कथन सही नहीं है इसके अंतरगत 3,000 रुपया का माश्रिक पिंसन सुनिश्चित है तो यहाँ पर व्याख्या देखते है तो देखिए ऐसे खुर्दरा ब्यापारी दुकांदा सुनिश्चित ब्यक्ति जिन का वार्सिक लेन देन डेड़ कौन रुपय से अधिक नहीं है वह राश्टी पिंसन योजना के पात्रहे पातरता हिट निर्धारित आयू सीमा 18-40 वर्स है या एक एच्छी क्यों अंसदाई पिंसन योजना है जिसके तहट 60 वर्स की आयू प्राप्त करने पर 3000 रुपय प्रतिमा है कि सुनिश्चित पिंसन प्रदान की जानी है ठीक है राश्टी पिंसन योजना पर अगे है अगला आगदे सुनिश्चित प्रतिमा पिंसन प्रदों की जानी हमें इसका उद्देश प्रतिवर्स 20 चात्र स्टार्टप्स को वित्तिय रूप से सहयोग प्रदान करना है नीचे दो कथन दिये गए हैं कथन कारण वाला प्रश्ट है तो इसको देखते हैं देखिए ये 2021 के बजट पर आधरित है केंद्री बजट 2021 में किसी की आयदोगनी करने के उद्देश से या उद्देश के साथ ग्रामीन विकास पर ध्यान केंद्रित किया गया है करण बजट में घूशित 16 सुत्ती कारिकरम किसी सिचाई तथा ग्रामीन विकास के लिए चतुरुदिक केंद्रित है तो यहाँ पर कथन और कान दोनों सही है और व्यक्षा भी कर रहे हैं इसलिए यह उप्सन आपका सही है आगे चलते हैं देखिए ट्रेवल एंड टूरिजम प्रतियोगात्मक प्रतियोगीतात्मक सुचकांग जो है उने मोर्न एयों नीतियों का मापन किया जाता है जो यात्रा यों परीटन छेत्र के सत हुआ को सुनिशित करते हैं यह सुचकांग यात्रा यूं अनुसार बेवस्थित करना है तो देखिए इसमें सबसे पहले आपका कौन सा आएगा छेत्री ग्रामिट बैंक की स्थापना फिर इसके बाद आपका नावाड की स्थापना होगी फिर स्वेम सहाता समू का बैंक लिंकेज कारिक्रम फिर किसान क्रेट कार्ड योजना तो 4123 इसको थोड़ा यहां देखते हैं नाबाड की स्थापना 1982 में देखिए सबसे पहले छेत्री ग्रामिट बैंक 1975 फिर नाबाड 1982 फिर स्वेम सहाता समू का बैंक लिंकेज कारिक्रम 1992 फिर किसान क्रेट कार्ड योजना 1998 आगे चलते हैं कौशल भारत अव्यान के संदर में नि प्रदेश भारत की वाओं को सुचना तक्नीक प्रसिचित करना था यह कथन गलत है तो पहला कथन सई दूसरा वाला कथन गलत है क्यों गलत है उसको भी यहां देख लेते हैं एक सिकेंड प्रधान मंत्री द्वारा कौशल भारत अभियान जुलाई 2015 में लांच किया गया थ अधी योम अलपा उधी प्रसिच्छन के मादेम सी इवाओं को नियोजनिये कौसल से संपन्न करना है ठीक है अब जन संक्या अब नगर करना से सम्में प्रश्ण को देखें तो उत्तर प्रदेश के कानपूर और लखनव नगर किस भारती जनगरना वर्ष में 10 लाखी नग है नगरी संक्लन है जो कि कानपूर नगर लखनाओ गांजियाबाद आगरा वरांसी मेरत प्रयागराज आपका इलहाबाद यह सम्में अधेज olabilir लेबल आप फर्टरिटी तक पहुँचने के लिए जनसे के कुल प्रजन अंदल टोटल फर्टरिटी रेट 2.1 बच्चे प्रति महिला होना चाहिए उत्तर प्रदेश मंत्री मंडल ने 29 जुलाई 2020 को निमनिकित नगरों में से किस में राष्टी विधिवी सुविद्याले की स्थापना का अनुमोधन किया था प्रियाग राज में तो प्रियाग राज में 25 एकड़ भूम पर राष्टी विधिवी सुविद्याले की स्थापना की जाएगी जनुरी 2020 में उत्तरपदेश में कितने इस्थलों को रामसर साइट में सामिल किया गया तो उस समय कुल 6 को किया गया था ठीक है उस समय 6 को किया गया था अब लेटेस्ट याद रखेगा 10 को सामिल कर लिया गया अब उत्तरपदेश में कुल 10 ऐसे इस्थलों जो कि रामसर साइ कुशि नगर हवाई अड़े को से विरासत सहर विकास और विद्धी योजना असब हिरदय के अंतर सामिल किया गया है तो वरांसी बनारस और मत्रु अरों बनारस और मत्रुआ को तो C option आपको सभी हो जाएगा, आगे देखते हैं, राश्टी है विरासस सहर, विकासियों बृध्धी योजना हिर्द है, 21 जनवरी 2015 को लांच की गए थी है, यहाई योजना निम्ने बारा सहरों में कार्यानविद की गई है, ठीक है, अजमेर, अमरावती, अमरिसर, बादाम द्वारका, गया, काजीपुरम, मतुरा, उत्तरप्रतिस का मतुरा, पुरी, उत्तरप्रतिस का वराराणसी, विलकन्नी तथा वारंगल, तो उत्तरप्रतिस के दो सहरों को लिया गए इसमें, मतुरा और वाराणसी को, उत्तरप्रतिस में बायो टेक्नोलोजी पार्क, निम को छोड़ देते हैं अब आतें विविद्वाले प्रश्णों पर दो सुचियां दी गई हैं इन्हें हमें सुमेलित करना है तो देखिए जजमानी पर्था कहां पर होती है यह आपकी होती है उत्तर भारत में 12 बलूट महराष्टा 3 से मिराशी तमिलनाड़ चार से अडाडे करनाटक 2 से तो 1342 फिर से देख लिते हैं जजमानी उत्तर भारत 12 बलूट महराष्टा मिराशी तमिलनाड़ अडाडे करनाटक आयोग ने अपने उत्तर कुंजी मिसका विकल जो है बी दिया हुआ है ठीक है जो की गलत है बी के उनसार देखें क्या हो जाएगा तो बी के उनसार जजमानी आपका उत्तर भारत में है 12 बलूट महराष्ट में यह भी सही है परंद मिराशी को उन्होंने जो है करनाटक में माना है और अडाडे को तमिलनाड़ माना है जबकि मिराशी तमिलनाड़ का है और अडाडे करनाटक का है आगे चलते हैं सब पर्थम शीमान्त व्यक्त या मार्जिनल मैन की संकलपना का प्रतिपादन किया गया किस के दोरा, Robert E. Park के दोरा, Robert E. Park के दोरा, सब परतम, Robert E. Park ने सीमान्त आदमी, marginal man की संकलपना का प्रतिपादन, अपने लेख, मानों का इस्थान परिवरतन, और सीमान्त आदमी, human migration, and a marginal man में किया, हलाकि इस संकलपना को लोग पर ये EB stone qist ने किया थ रॉबर्ट ई पार्क ने इस बात की और संकेत किया कि बीविन प्रजातियों की बीच आपसी संबंद की बीच जो नई प्रजातिय अत्वा पीड़ी विश्षत होती है वहां संक्रमन की दौर से गुजरती है तता दीरे-दीरे अपने समाज में हासिये पर चली जाती है इस का अपने आपको बेचैन रुग्ण और कलांत अन्वो करने लगता था उसके अंदर आइस्थाई पन भावज लगने लगते हैं बहुत सारी प्रजातियां अपने सारी आकर्ति के काणई ही हासिये पर चली जाती है जैसे कि दच्छे अमेरिका अफरिका और अमेरिका के अश् प्रणाबाद में ब्रदेश के होशंगाबाद में मद्द प्रदेश के होशंगाबाद भारत मिट्टी बचाओ अन्दर प्रणाबाद को सही माना गया है आगे जलते हैं राश्टी महिला आयोग के निमिखित अध्यच्छों पर विचार की जयाती पटनायक ममता सर्मा अधवानी हमें यहाँ पर इनका सही कालक्रम बताना है तो देखिए इसमें करम यहां पर देख लेते हैं जैनती पटनायक जैनती पटनायक जो है महिलायू बाल विकाश मंत्रा वारत सरका दूरा नई दिल्ली में किया था यहाँ बाल देख बाल संसतानों के बच्चोित आयुजीत एक राश्टी महसो था आगे देखते हैं लागडाउन के दौरान भारत सरकार के दौरा प्रियुक्त अस्वधान सक्तियों को विधिक आधार ने में किन कानूनों से प्राप्थ हुआ तो देखिए यह इसमें प्राप्थ हुआ था आपका डिजास्टर मेंजमेंट एक्ट 2005 और एपेडिमिक डिजी प्रियुक्त असाधान सक्तियों को विधिक आधार डिजास्टर मेंजमेंट एक्ट 2005 तथा एपेडिमिक डिजीज एक्ट 1887 से प्राप्थ हुआ को बिशुस्वा संक्रिशन द्वारा महामारी घोषित के जाने के बाद देश में इसके बढ़ते संक्रमल को रोकने यह तो क तो तक लिए बहुत बहुत धन्यवाद